हाई गाई देखिए क्या क्या है हम बहुत सारी बुकाय मिलने वाली है फर्स्ट मैं बात करूं कि लाइन्स एंड रूल्स इनका रूल क्या प्ले करता है एक्चुली मैं यहां पर एक चीम और गवर्णर इन दोनों में कंफ्लेक्ट हो रहा है ठीक है कंफ्लेक्ट मिलना इनके जगडा चल रहा है यानि की एक दूसरी की बात नहीं मान पा रहे है तो ऐसे केश में किसका क्या रोल होना चाहिए ठीक है कैसे चलना चाहिए इसके उपर सारा कैसारा लिखा हुआ है आई हूप टाइट करने के लिए यानि कि सारी चीज क्लियर करने के लिए क्या दा रूल एंड फॉंक्शन क्या रूल क्या है कारे क्या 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 फॉंक्शन है और गवर्णर के क्या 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 कारे है फॉंक्शन है यह टाइम आ चुका है क्लियर करने का क्योंकि बहुती ज्यादा दिक्कत में है केरला इस समय कले रहे हैं तो लट से स्टार्ट देखते में आज क्या है यह देखी साइन्स मादला निशान या makya of confrontation confrontation का मतलब होता है कि एक दूसरी के सामने यह आमना साबना करना confrontation गुस्य में वो भी क्या करना आमना सामना करना confrontation क्या between किनकिन की बीच में between राजभवन and the elected government जो elected government चुनी जाती है जनता के दवार उसके दवार उन में ठीक है किस-किस में राजभवन में और elected government में क्या हो चुका है confrontation यानि कि आमना सामना भई हो रहा है clear है in a state एक state में are not in frequent in the country ठीक है एक state में यह बार बार होना ऐसा कोई जरूरी नहीं कभी कभार ऐसा होता है in frequent के मतलब हमेशा बार बार होना और इन लगा दिया उसका opposite word है इसका मतलब होगे in frequent मतलब कभी कभी clear हो गया देश में किसी किसी राज में कभी कभी ऐसा होता है कि confrontation between किस किस में आपका governor and cm यानि elected government यहां तक clear हो गया आगे देखते हैं the onus onus का मतलब होता है जिम्मेदारी या responsibility या दायत तो आप चुभी कह सकते हो the onus of an appears मालम होती है to be on chief minister to avoid a constitutional crisis क्या कहना चाहरा है ये कहना चाहरा है कि यह जिम्मेदारी कि स्की होती है cm की होती है ठीक है onus यानि जिम्मेदारी किसकी होती appears महसूस मालम होती है लंगा ओनinaire chief minister to avoid का होता है किसी भी परिशानी को टालना क्या होता है किसी परिशानी को टालना या हटाना ठीक है constitutional crisis कभी आता है तो chief minister की जिम्मिदारी यह होती है उस crisis को हटाने की as evidence by penary vision penary business cm of kerala है ठीक है पता ही है evidence जैसे उन्होंने दिखाए कि आ szanti चाहते हैं क्या चाहते हैं भुड आ मिवड मिव्ड का मतलब चड़े हुए कोर्षे में भू सकता हूं एक है अप इसका विवड गुष्चे में लख सकते आरे मोहमद आ दिहान रखना ऐसे questionقت अप किए जाते हैं मिवड भी कई बार ऐसं बड़ पूछा गया है कि actually meaning क्या है तो ये नाराज गुष्चा ठीक है दोनों ही चल जाता है दोनों इसके क्या meaning है rather than pursue a confrontational course ठीक है over several issues on issues in recent time अगर मैं recent time की में बात करूँ कि उन्होंने pursue confrontational course मतलब आमना सामना करने की बज़ ज्यादा उन्होंने क्या कि peace को क्या करना चाहा peace को लेना चाहा किसने नैरी बिजयन ने आरी मुहंबद जो किरिला के governor है उन्होंने ज्यादा जगडा नहीं किया यानि कि ज्यादा गुशा नहीं हुए वो उन्होंसे बल्कि उन्होंने क्या किया कि वो चाहते थे किरिला की cm कि यहाँ पर peace यानि कि शांती बनाए रखें clear हो गया यह तो समझ में आ गया होगा next पर move करते हैं आगे देखिए आप यह क्या लिखा है one way of seeing these development अगर एक तरफ से हम यह development या जो बढ़ती हुई चीजें देखते हैं is to attribute यह इसारा करते हैं क्या करते हैं attribute them उनकी तरफ इसारा करती है the appointment of those जो उन लोग का appointment किया जाता है who have been politically active जो क्या है politically active है in the recent past as governor जो भी गवर्नरों से recent time में politically active रहते थे थे वो and the partition role they play as agent of ठीक है agent of the center अब यह क्या कहना चाहरा है यह कहना चाहरा है कि अगर मैं सारी की सारी बाते देखूं तो यह कहना चाहरा है कि जिन एक तरफ देखा जाए एक मिनट अगर एक तरफ से देखा जाए the one way seeing these development to attribute अगर तरफ से देखा जाए तो ये सारे सारे इसारे करते है attribute की मतला इसारे करना यह संकेत करना them to appointment जिनको appointment किये जाती है उनकी यह चुना जाता है ठीक है यह यानि governor को चुना जाता है who have been politically active वो कौन है पहले से ही political active है इन दा रिशेंट पास्ट अभी हाल फलाल में कहर रहते हैं governor बनने से पहले वो politics में काफी active रहते हैं ठीक है as governors and the partition role play role they play as agent of the center अगर देखा जाए partition का मतलब है किसी एक party को या एक person को support करना क्या करना एक party को या एक person को क्या करना support करना ठीक है न तो अगर मैं बात करूँ इसकी partition का मतलब क्या होगा है कि एक person को support करना इनका role play क्या रहते हैं एक agent बनके रहते हैं कि सीज के central government के या center के क्या रहते हैं यह हमेशा एक agent बनके रहते हैं उन्हीं के अनुसर काम करते हैं यह ठीक है यह problem यह हमेशा रहती है कि उनको यह लगता है कि सारी सारी उनको यह लगता है understand यह लगता है कि सारी की power उनकी खुद की है गवर्णर को यह लगता है ठीक है constraint constraint का मतलब होता है कि किसी को रोकना बाध्य करना मजबूर करना constraint का मतलब बात दे करना मजबूर करना ठीक है add and advice किसके लिए साहता के लिए और सलहा के लिए clause in their routine functioning ठीक है उनके ये देखिए कि governor जो होता है वो किसके लिए aid and advice के लिए क्या होता है वो मजबूर होता है मतलब बही चीज अगर कोई समस्य आ रही है तो ministers यह है उनकी वो advice मानेगा ठीक है इसके लिए वो क्या है बात दे है constraint है clear है some governor seem to be using discretionary space available यहां से देखिए आप कि some governors कुछ governors होते हैं ठीक है plural ऐसे लगा हुए plural है इसलिए वह भी इन्होंने लगा दिया good to be using discretionary discretionary क्या वर्ड होता है बहुत ही अच्छा वर्ड है क्रेशनरी और डिस दौन लगा दिया इसका मतलब है discretionary यानि बिवे का धीन क्या है बिवे का धीन यानि कि दिमाग से सोचने की सकती हो पावर दी जाए कि आप सोचने की सकती हो पावर दी जाए कि आप समझ की decision लेजिए ठीक है बहुत कहते है discretionary इस पेस एविलेबल स्पेस एविलेबल रहता है टू दैम उन लोग के लिए टू कीप रिजीम यानि कि सासन में ठीक है टेंटर होक जो भी है ठीक है अभी छेतर दिकार में जो इतने भी सासन चल ला है कि वहां पर अगर कोई समझ से create होती है confrontation between cm and और आपका governor का रहता है तो उस समय क्या होता है कि वह सारी की सारी चीजें डिस्क्रेश से पावा से solve की जा सकती है तो समझ करके के लिए रहे आगे देखिए एक constitutional bench of the supreme court ठीक है of the supreme court lay down अब एक बड़ आगे ले डाउन है बहुत ही अच्छा बड़ है तो इसका मतलब मैं आपको बता हूँ ले डाउन का मतलब होता है निर्धार्थ करना क्या करना निर्धार्थ करना क्या करना निर्धार्थ करना क्या क्या करना निर्धार्थ करना तो इसका क्या मतलब होगा निर्धार्थ करना या निर्धार्थ करना ठीक है या ले इसका एक्चुली मीनिंग होते है ले डाउन, ले डाउन के स्टेटा रूल, रूल बनाना, ठीक है, इन 1974 में सुप्रीम कुर्णर एक निर्धर्द कर दिया था, डैट दा प्रेजडेंट एंड गवर्नर सेल, कौन-कौन, प्रेजडेंट एंड गवर्नर, ठीक है, अब यह जो पूर फॉर्मल कॉंस्टिटिशनल पावर्ज, ठीक है, जो भी फॉर्मल कॉंस्टिशनल पावर्ज है, उनको ही फॉलो करना है, एक्सिसाइज करना है, ओली अपॉन, ठीक है, इन अकॉर्डेंज बिद जिनके अनुसार, एडवाइस ओफ देर मिनिस्टर्स, यानि कि जो situation होती है तो आपको क्या करना है गवर्णर को प्रेज़िदेंट को जो इनके ministers है ठीक है उनकी अनुसारी उनकी एड पर उनकी advice पर क्या करना आपको काम करना है ठीक है situation आज देखें also illustrated illustrated का मतलब पहले से explain है illustrated का मतलब पहले से explain ही नहीं बिद एक्जांपल के list में पहले से सब कुछ explain कर रखा है ठीक है तो उसी के according ही चलना है yet there is ऐसा होता है कि extraordinary situation of some governor not acting upon the request extraordinary अगर माली situation होती है तो governor not acting upon the request to to grant the clemency कि जो अगर जैसे कि जितने भी आपके leader है ठीक है council के तुब अगर request करते हैं तो वहाँ पर जरूरी नहीं है कि request को grant कर दे ठीक है clemency दिखा करके ascent देदे ascent का clemency का मतलब दया होता है क्या होता है clemency का मतलब kind है यानि कि दया और यहां का ascent का मतलब अनुमती ठीक है कि बिल पर क्या कर दे एकदम से अपनी सहमती दे दे जैसे माली request की और वो क्या करते हैं पिंखल गए और दया दे दी ऐसा नहीं है actually में उनको क्या करना पड़ेगा जो सही है सही को मानना पड़ेगा गलत है गलत को मानना पड़ेगा बहुत सारी चीज़ डिस्क्रेशनी पावर किसी पर रहती है वो लाई इन गवर्नर पर डिपेंड करती है अब यहां से देखिए in one instance मतलब एक example देखिए इन तमिल्नाडू ठीक है तमिल्नाडू का हम उदारा लेते हैं our reluctance मतलब अनिच्छुक रिलक्टेंस का मतलब होता है अनिच्छुक ठीक इच्छा ना होना to reserve for president constitutional a bill that expressly requires presidential assent because of obvious obvious conflict with the central law क्या कह रहा है कि जो reluctance है मतलब अनिच्छुक require reserve रखना यह कहने का मतलब उन्होंने अनुमति नहीं थी गवर्णन रहे आरिफ मौंबान ने ठीक है because of presidency consideration चाहते थे वो कि president शाहब उस पर क्या करें ध्यान दें किस पर बिल पर ध्यान दें that expressly जो clearly expressly मतलब clearly require जरूर रहता है क्या presidential assent की कि president शाहब की क्या assent की यानि उनकी अनुमति के जरूर होता है क्योंकि because of the obvious obvious का मतलब clear होता है साफ साफ क्या conflict with the central law कि जो central government का law है उसके साथ वो क्या कर रहा है state government का conflict कर रहा है law इसलिए वो चाहते हैं मुहम्मद आरिफ यानि की जो governor of केरला की इस बिल पर प्रेजिडेंट शाहब की क्या हो आपको consent मिले तो ठीक है बरना फिर देखा जाएगा ठीक है बिल बापस कर दिया जाएगा आगे देखिए much of conflicts arise बहुत सारी conflicts arise मलब उठते हैं ठीक है due to किसकी वाज़े से due to constitutional या constitution itself की constitutional की बज़े से ही बहुत सारे क्या होते हैं मैं फिर से लिख देता हूं कि constitutional की बज़े से ही बहुत सारे conflict क्या है arise जो ते उड़ते हैं ठीक है clear हो गया it fixes no time framework for governor to act कि यहां पर governor के लिए कुछ time frame नहीं दिया गया time boundary से नहीं दिया गया कि इस time के दोरा नहीं है आपको यह चीज़ क्या करनी है fix करनी है किसी conflict को clear and constraint सीमित नहीं किया गया constraint constraint का मतलब बहुत सारी contain जो कुछ दिया गया है उच में सेमित टाइम चे नहीं दिया गया है और बहुत सारी time no time framework है मैं time framework दिया ही नहीं है in articles 163 की मैं बात करूँ 163 and unusual power to choose ठीक unusual power है choose करने की what is their discretion and what is not हमें यहीं नहीं पता चलता हूं तो हाँ से किस किसन पावर क्या क्या है और क्या क्या नहीं है with the courts being barred from inquiry into whether any advice if advice court ने पहले से बार कर रखा है और बार का मतलब रोकना रोक लिया है प्रतिवन लगा दिया inquiry पर into whether any advice is जो कोई advice देता है उस पर inquiry करना जरूर नहीं है जैसा है ऐसे follow करो if so अगर ऐसा होता है what advice was given ठीक है कि क्या advice दी गई है ठीक है तो ऐसा नहीं है कि आप उस पर जाके inquiry करो पहले उसे देखू constitutionally advice है या नहीं है इतना दिहान देना है और ज्यादा inquiry नहीं करने इस पर the सरकारिय कमिशन सरकारिय कमिशन थी ठीक है जिसने क्या बताया था सेंटर स्टेट के relationship को recommendation दी थी उस पर ठीक है no change in this scheme कि जैसा है constitution बैसा ही रहने तो कोई change मत करो इसमें ठीक है यह किसने बोला था सरकारिय कमिशन अब question बनने वाला है कि आपको सरकारिय कमिशन किस से related है तो सरकारिय कमिशन relationship between center and state पर बनी हुई है ठीक है क्योंकि सरकारिय कमिशन ने क्या दी थी recommendation दी थी आगे देखें आप लेकिन it is time यह time है to revisit अभी दुबार से दिहान देने का जो commission ने request किया था यह फिर जो constitution में है उस पर थोड़ा सा दिहान देने की है उसे दुबार से समझने की जरूरत है वाइल एज लिंच्पिन लिंच्पिन एक बर्ड है और इसका अप चाह आप ल आई भी का सक्टिव से ल आई एन सी एच पी आई यह दोनों ही character spellings अच्छा लिंच्पिन का मतलब क्या होता है मैं उता दू लिंच्पिन का मतलब होता है कि central cohesive source कहने के मतलब support किसी एक को support करन ठीक है जो central के source है उसी को ही support करना या stability लाना ठीक है of constitutional apparatus की constitutional apparatus या constitution को हम क्या करेंगे support करेंगे governor in needed का मतलब बास्ता में have a duty to defend the constitutional ठीक है constitution constitution को इडिफेंड का मतलब बचाब करना constitution का governor की यह जिम्मेधारी है encourage or caution the elected regime और encourage करना है शतर की करना है ठीक है elected है ठीक है चुना हुआ है उसको बताना आए भी constitution को तो follow करना पड़ेगा उसी के according ही चलना पड़ेगा the impression that governor are not obliged to heed the cabinet advice governor are not obliged जरूरी नहीं है कि governor हर हीड का मतलब ध्यान से सुनना pay attention to obliged का मतलब किसी चीज़ को ध्यान से continue करना या उसके सुनना अपने moral duty के according ठीक cabinet advice को वो हमेशा सुने persist in some areas कि वो request करें पड़े हैं और वो सुना जा रहा है ठीक है चाहिए गला तो या सही हो तो जरूरी नहीं है कि governor ऐसा करे at a time when regional political forces are actively seek to be heard by the center लेकिन अब वो क्या करना चाहरा है कि जो regional political forces है यानि कि जो cm बगरा है वो actively कोशिश कर रहे हैं सीकने की seeking का मतलब ढूनने की तलास करने की to heard to be heard by the center यह सारी चीज़ें किया को center के द्वारा सुनी जाए ठीक है वो यह कोशिश कर रहा है हार तरह के effort डालता है कि center government इसको सुने अब यहां से देखिए it is may it may be time यह समय है क्या that की provisions relating relating to the governor चो governance से संबंदे जितने भी rules है rule and amend उनको क्या किया जाए उनके rule को यह फिर governor के जूर जितने भी provision से उनको amend किया है संसोधन किया जाए अमेंड का मदब संसोधन करना identify उनको पहचाना जाए ठीक है area of discretion का जो governor का area है discretion का मदब decision लेने का बो कौन-कौन सा है और fixing a time frame एक time frame किया जाए ताकि वो governor जो उस time के दोरान allot किया हुआ time है उसमें decision ले सके for them to act ताकि उस पर काम किया जा सके and making it explicit यह सब किया जा सके explicit करना साफ किया जा सके that they are obliged कि governor obliged होता है क्या to go by cabinet advice कि cabinet advice के लिए वो क्या होता है आपका obliged होता है उसको follow करने के लिए cabinet advice को मानने के लिए on dealing with the bills bills पर काम करने के लिए can be considered यह सारी चीज़ें दिहान में रखनी चाहिए ठीक है रखी जानी चाहिए regarding the bills अगर मैं bills की बात करता हूँ it is clear यह साफ है क्या the constituent assembly passed the provision ठीक है एक पास्ट प्रोविजन किया है क्या for the governor to return the bills for the consideration reconsideration की की governor जो है उसको दोबारा से reconsider करें बिल को जो भी पास्ट किया हुआ है government के state government के द्वारा अब आप देखिए ठीक है reconsideration only the expressing assurance reconsideration only express assurance that they have no discretion at all कि उसके पास कोई भी discretion नहीं है in addition as suggested by the mm पुंची अगर इसके अलावा में मात करो इन addition का मन्दा इसके अलावा mm पुंची commission जो थी ending the practice of burdening the governor कि हम जितने भी काम करते हैं कि governor pressure डाल देते हैं ये ठीक नहीं है with the office of chancellor in the university should be considered और हम क्या choose कर सकते हैं कि chancellor in the university should be consider कि उनको भी धिहान में दिया जा सकता है कि decision लेने के लिए ठीक है तो बहुत सारी चीज़े यहाँ पर governor और cm के between जो होती है relationship state and government state और central government के होते हैं उसके बारे में बताया गया है article number 163 तो question बहुत से important बन सकते हैं कि बताए कौन सा article है जो state और center के relationship को दरसा आता है ठीक है 163 है और कौन से सरकार यह commission क्या थी उसने क्या दिया था वो state और relation center के state या फिस center और state के relation को बताया था यह सारे सारे जो question यहां से put up होने और बहुत ही बहतरीन है और आपकी बुकेब भी बहुत अच्छी यहां से होने वाली है तो देली देखिए वीडियो लाश्ट में अगर पसंद आए तो शेर कर दीजे लाइक कर दीजे ताकि हमें motivation मिल सेगे तो मिलते है नेक्स सेशन में तब तक कि यह बाबाय टेक क्या हो